फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि sbi yono में आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। sbi yono जो है वो एप्लीकेशन अपडेट कर दिया गया है। ऐसे में बहुत सारे लोगों को जो है रजिस्ट्रेशन करने में दिक्कत हो रही है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नया प्रोसेस से कैसे आप sbi yono में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को जो दिक्कत हो रही है, बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बताएंगे कि किस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आपका सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और comment जरूर कीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से yono sbi के एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद मतलब इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपके पास कुछ परमिशन मांगा जाएगा, वो परमिशन आपको दे देना है, अलाउ कर देना है सब में। अलाउ करने के बाद आपको ध्यान रखना है कि जो अकाउंट नंबर के साथ आपका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन है वही सिम इस मोबाइल पर लगा हो मतलब लगा हुआ होना चाहिए, तभी आप yono sbi में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं। जैसे फ़ोनपे गूगल पे में आप करते हैं, बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो उस टाइम जैसे एसएमएस द्वारा वेरीफाई किया जाता है तो उसी तरह यहाँ पर भी वेरीफाई किया जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पर वही सिम लगा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दो आपको ऑप्शन मिल रहा है, एक एग्जिस्टिंग sbi कस्टमर और यहाँ पर न्यू टू sbi। तो आप पहले से sbi कस्टमर है तो यहाँ पर आपको इसमें टिक करना है और यहाँ पर उसमें टिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास एक नया पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं योनो रजिस्ट्रेशन का है। यहाँ पर सिम सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो वह वही सिम सिलेक्ट करना है जिसमें आपका अकाउंट के साथ लिंक किया हुआ है, तो वही सिम सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और वह सिम में आपका रिचार्ज होना चाहिए, एसएमएस आना जाना चाहिए, तभी आपका होगा। तो चलिए इसमें हम सिलेक्ट कर लेते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। पर क्लिक करने के बाद कुछ टाइम लिया जाएगा आपका। टाइम लेने के बाद आपका जो है वेरीफाई कर दिया जाएगा। है मेरा जो है पहले से ही इंटरनेट बैंकिंग किया हुआ है तो आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। आपका अगर पहले से sbi जो है इंटरनेट बैंकिंग किया हुआ है तो यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके पास आपका यूज़र आईडी पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो इंटरनेट बैंकिंग का जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है आपको यहाँ पर फिल कर देना है। फिर आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए डाल लेते हैं, फिर सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं, फिर आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। सारा डिटेल डालने के बाद अब सबमिट पर क्लिक करते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी भेजा गया है, वो ओटीपी यहाँ पर फिल कर देना है।
तो यहाँ पर ओटीपी आ गया है, हम फिल कर देते हैं। वो ओटीपी आपके मोबाइल पर भेजा जाएगा। फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको एक पिन बनाने के लिए बोला जाएगा, एम पिन। तो इसको आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको जो है एक एम पिन सिलेक्ट करना है सिक्स डिजिट का। तो आप किसी तरह भी दे सकते हैं। ये एम पिन जो है एक से लेकर नौ तक, जीरो से लेकर नौ तक का संख्या आप दे सकते हैं। यहाँ पर कुछ भी संख्या आपको डालना है, वो एम पिन आपको याद रखना है। वो एम पिन से ही आप लॉगिन कर सकते हैं और लॉग आउट कर सकते हैं। और कहीं भी पैसा भेजने के लिए जो भी करना है वो एम पिन आपको ज़रूरत पड़ेगा। तो वह एम पिन आपको यहाँ पर सेट कर लेना है। तो चलिए मैं सेट कर लेता हूँ। करने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद सीक्वेंस में दे दिए थे, तो सीक्वेंस में नहीं होना चाहिए, अलग अलग डिजिट होना चाहिए। करने के बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं congratulation you have successfully registered, मेरा जो है रजिस्ट्रेशन हो गया। चलिए आपको लॉगिन करके दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो है रजिस्ट्रेशन हो गया है। यहाँ पर नेक्स्ट के आपको ये सारा जो है लॉगिन हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो है सब कुछ यहाँ से दिखाई देगा, आपका पैसा कितना है, क्या है, सब कुछ आप अकाउंट सकते हैं। यहाँ पर यूनो पेमेंट कर सकते हैं, सारा डिटेल आपको यहाँ से दिखाई देगा। तो इस तरह से आप जो है घर बैठे Yono sbi में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अपना अकाउंट को जो है ऑनलाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।